numerical related to elevation in boiling points अपना इग numerical गीवन है, उसकी कुछ data में आपको यहां पर किया है, numerical means given जो है आपका boiling point of pure solvent जो pure solvents है उसका boiling point given है कितना 353.23 के लवीं और इसमें non-volatile solute जो है वो बेंजीन दे रखा है उसको कितना डिजोल कर रखा है आपके सामने 1.80 gram जो condition है अपने पास में elevation boiling point when a non-volatile solute डिजोल तो non-volatile solute यहांपर अपने पास में given है बेंजीन तो उसका amount दे रखा है अपने पास में 1.80 gram clear boiling point of solution जो दे रखा है वो आपको क्या दे रखा है 354.11 kelvin gram mass of solvent w कितना दे रखा है आपको 90 gram इसका दे रखा है 90 gram clear तो यहांपर kb भी आपको given है kb में आपको दे रखा है 2.53 kelvin kg per mole अपने पास में अब इसमें क्या final करना है आपको mb final करना है that is the molar mass of given solute रखाना है आपको molar mass of given solute तो अपने पास जो formula आता है वो formula क्या होगा आपको पता है mb is equal to kb upon delta tb into kya होगा wb upon wa into 1000 अब यहां पर देखिए कौन-कौन सी वेगे अपने पास given है कौन-कौन सी वेगे आपको कहीं से लानी होगी देखिए देखिए kb आपका given है clear put up कर देगे delta tb कहीं जजर नहीं आपको इसको find out आपको करना होगा wb that is the gram mass of non-volatile solute 1.80 given है wa a gram mass of solvent 90 gram आपका given है या फिर आपको दो temperature given होगे उसमें आपको उसको calculate करना है तो इसका formula आपको पता है delta tb squared क्या होगा tb minus tb note क्या होगा tb minus tb note tb क्या है आपका solution का जाना होता है 354.11-353.23 clear तो यहां पर अपने पास जो formula वेलिटिकल क्याएगी 0.88 scale mean अपने पास क्याज़ेगा delta tb और आप इसकी value put up करोगे तो अपने पास finally formula answer क्याएगा mb क्याज़ेगा अपने पास में mb that is the molar mass of solute क्याज़ेगा molar mass of solute तो आप इस तरीके से value identify करके जो formula है वो आपका elevation of boiling point का यूज़ करते वे molar mass find out कर सकते हो या molar mass given है और value given है तो delta tb आप आपको इन दोजों में से कोई भी temperature find out करवा सकता है आपसे बोच सकता है कि given condition में given condition में आपको इस solution का कितना temperature required होगा जिस पर यह बोएल होगा तो उस condition में आपको पहले देर्गाट भी निकालना है और फिर उसकी calculate करके अपनको final answer निकालना होगा तो इस तरह से given values में सबसे important क्या होता है आपका identification अगर आपका identification सही है कि कौन सी value किस करना आपका solution में भी दे रखा है आपको पीडिये फाइल है उसमें पूरा solution है बड़ मैंने आपको expect करने के लिए शारी values given है इसमें आप value put up करना अपना ज़त देर लिए आएगा आज ही class में इतना ही students I hope आपको यह सारी चीज़े clear होगी thank you students अधर बड़ने सीघ के जाएगा